जैसा कि आपने ये नोटीस अभी हाली में आया है यह आया था सत्रा ग्यारा दो जार तेबीस को पंडे दिन दियाल उपादाय शेकावाटी विसेविदाले शिकर मतलब अपड़ी युनिशिटी का इसमें परिक्स्यार्थियों है तू आवश्यक शूचना दिया गया है और सेमेस्टर सिस्टम है दिसंबर तेईस में इसके एकज़ाम लगने की आसंखा है चार-पात दिन में इसके फोर में स्टार्थ होने तो उनके लिए है ये, तो आप इस चीज को समझी, मुझसे आके पूछा जाता है बार-बार कोलेज में, कि ये कागज हमें समझ में नहीं आया, क्या होगा, क्या नहीं होगा, तो आपको मैं विशेस बता देता हूँ, सभी को, जो इस साल पर्थम वर्ष में हैं, चाए केटे चलो, तो अपन सबसे पहले उनकी बात कर लेते हैं, जिन स्टूडेंट्स के प्रैक्टिकल सब्जेक्ट हैं, जैसे फिजिक्स, केमेस्ट्री, जूलोजी, बोटनी, जियोग्रोफी, मैथ, जियोलोजी, हॉम साइन्स, इकोनोमिक्स, साइकोलोजी, और काम्प्यूटर, प्रैक्टिकल है, उनकी पहले बात करने हैं पर, तो इसमें कहा गया है कि, आपका प्रैक्टिकल विसाय, परतेक विसाय, एक सो पचास नंबर को होगा, ठीक है, सो नंबर की आपकी लिखित परिक्षा होगी, पचास नंबर का आपका प्रैक्टिकल होगा, इस बार एक चें ठीक है तो इसमें बताया गया है कि लिखित प्रीक्षा सो नंबर की होगी पर्षन पत्र में दो बाग होंगे एभाग और बहभाग पहला लगुत्रात्मक दूसरा निमंतात्मक ठीक है अब इसमें बताते हैं पर्षन पत्र में कुल पांच पर्षन हल करने होंगे पर्टेक पर्शन 20 नंबर का होगा चलो अब जैसे आपने पर्शन पत्र ओपन किया तो उपर उपर लिखाएगा उसमें बाग है और पर्टेक करम की चार इकाई यूनिट डिवाइड होगी उसमें पर्टेक कई दो पर्शन सम्मिलित करते हुए कुल आठ लगू पर्शनों का उत्तर देना होगा जो अनिवारी होगा देखिए पर्शन पत्र में यूनिट आएंगी एक यूनिट दो यूनिट तीन यूनिट बाग ए बाग बैमें जैसे बाग ए में दो यूनिट आ गई तो यूनिट आएंगी तो इनमें से बाग ए कि जो पर्थम यूनिट आएगी जिनमें आप देखते हैं वन लाइन वन लाइनर क्यूशन आते हैं वो आपको कंपल्सरी अनिवारी होगा वो तो पहला आपको करना होगा आट क्यूशन आएंगी कंपल्सरी जो क्यूशन आते हैं इसके अंदर वो आट क्यूशन आएंगी एक यूशन डाई नमबर का होगा तो यह हो जाएंगे टोटल 20 नमबर के ठीक है अब बच गए आपका 80 नमबर का 100 नमबर की लिखित प्रिक्षा में से 20 नमबर तो जा पाठेक्रम की सभी चार यूनिटा इक नीट में से परतेक इकाई में से दो परशन समलिट करते विए कुल आट परशन होंगे। आप परे परिक्षार्ती को एक पर्शन हल करते विए कुल च्याल परशन हल करने हैं। जो आप निमनतात्मक बोलती हैं उसमें चार यूनिट आएंगी फिर एक यूनिट में एक यूसन दो फिर दूसरी यूनिट में तीन चार फिर तीस यूनिट में पांक छे फिर चोथी यूनिट में साथ आठ चार आठ यूसन हो गए परतेक यूनिट में से एक एक करना का 20-20 नंबर का तो 80 का ही हो गया है कि ठीक है तो यह इस परकार से आपके वह सब्जेक्ट जिनकी प्रेक्टिकल सब्जेक्ट है उनका आपको डेट सो नंबर का आकड़ा में आपको बता दिया है 20 नंबर के विशन उसमें आएगे लगउत्रात्मक और असी नंबर के आएगे निमंदात्मक उसमें से यूनिट वाईज ठीक है और पचास नंबर का प्रैक्टिकल ऐसे 1500 नंबर का सेमेस्टर सिस्टम आपका हो गया जिनके प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है चलो अब बात करते हैं इसमें ये भी लिखा है कि 50% की जो प्रैक्टिकल एक्जाम है जो प्रैक्टिकल में आपके एक्जाम लगते हैं रिकोर्ड जमा होते हैं वाई वाई होता है वो सब होगा वो विसे विदाले द्वारा निर्दारित पाठ्य करम जो चल रहा है उसी के आदार पे होगा चलो पब्लिक एडिमिनिस्ट्रेशन हिंदी अंग्रेजी संसकर्थ उर्दू और कॉमर्स शंकाय के तीनों विसर ठीक है इन में क्या है एक सो पच्छास नंबर का पेपर होगा है हां एक चीज़ और बताता हूं जो अभी आप ABC का क्रेडिट ABC बनाए हो ना ABC ID उसके 6 नंबर जो आपके दिक्कत का सामना करना पड़ेगा तो उसके भी 6 नंबर आपके जोड़ेंगे ठीक है अब लो वे विसर जिन में प्रैक्टिकल सब्जेक्ट नहीं है 150 नंबर का पहला पेपर होगा उसमें 120 नंबर की लिखित परिक्सिया होगी 30 नंबर का आंत्रिक मुल्यानकन मुल्यानकन का मतलब आपका टेस्ट लगेगा अलग से वो कोलेज़ पर सालेबस के अधार पर डिपेंड है या तो 30 नंबर का सेलेबस लगेगा मुल्यानकन या फिर 30 नंबर के आपके assignment बनेंगे अब आप सोच रहे हो कि प्रक्टिकल सीब्जेक्टं में assignment बनता है नहीं अ आपको बता दी जाएंगी जल्दी से जल्दी लेकिन 99 परसिंट ये कि आपका 30 नंबर का साइन्मेंट बनेगा सब्जेक्ट में पॉलिटिकल साइंस का भी एस्ट्री का भी बनेगा हिंदी का अंग्रेजी का इकोनमिक्स का इसका क्या नामस का कॉमर्स का यू जितने भी सब् सब्जेक्ट नहीं है कि ये इतियास अमासास्त लोग परकासन हिंदी संसकर्त उर्दू वानी जे इन सब का बनेगा लोजी 150 में से 30 नंबर का तोपन ने वांत्रिक पुले मुल्यारकन आपको बता जिए अब बात करते हैं 120 नंबर के क्रिशन के तो 120 में क्याएगा लिखित परिक्षा पर संपत्र में कुल तीन बाग होंगी अतिलगत्रा अत्मक लगत्रात्मक और निवंदात्मक ठीक है इस में में से सबसरे की कुल 6 परसन हल करने होंगे जिसमें 29 अउंक का होगा मलब 120 का 20 गुना 6, 120, चलो भाग ऐ की बात करते हैं भाग ऐ अतिलग उत्रात्मक, ठीक है भाग ऐ में 4 यूनिट्स होंगी 4 यूनिट्स में से कम से कम 2 परसन सम्मेलित करते हुए 10 अतिलग उत्रशनों का 1 परसन होगा मतलब 10 वन लाइनर क्यूसन होंगे जो आपको करने ही पढ़ेंगे आप उनको नहीं छोड़ सकते जो आपको करने पढ़ेंगे और ये कितने के हैं 20 नंबर के दो नंबर का एक शॉसन होगा वन लाइनर आएंगे जैसे बारत की राजदानी ये टोशन हो गए एक और बारत के प्रदान मंतरी बारत के राष्ट पती यह ऐसे क्यूशन आएंगे 10 दो परते क्यूशन दो नंबर का होगा तो दो गुणा 20 120 में से 20 गए अब 100 नंबर बचें 100 नंबर का और बता देता हूं शौर नंबर का 20 नंबर के क्यूशन हो गए यह हो गए आपके लगउत्रात्मक अती लगउत्रात्मक अब आएंगे आपके लगउत्रात्मक ठीक है अती लगउत्रात्मक गया फिर आते हैं आपके लगउत्रात्मक यह बाग भी में इसमें भी चार यूनिट आएंगी और एक पर्षन को सम्मिलत करते हुए चार, चार क्यूशन करने पड़ेंगे आपको, उपर वाले दस करने पड़ेंगे फिर आप परते के यूनिट में से सलेक्ट करते हुए चार क्यूशन गे लेना पड़ेंगे जो पांच नंबर गाएगा तो यह हो गए पांच यो के 20 ठीक है जी 20 उपर चले के 20 यह कहे 40 के 120 में बच गए कितने 80, तो 80 नंबर के क्यूशन अब भाग 3 में आ जाएंगे पाठे करम की सभी यूनिट एकाईयों में से 2 पर्षन हल करते हुए कुल 8 पर्षन आएंगे पर तेक यूनिट में से उन में से 4 पर्षन करना है तीसरा जो पर्षन है इसी में से उसमें 4 यूनिट आएंगे 4 यूनिट में 2 क्यूशन आएंगे 2 में से 1 करना है 4 यूनिट गुणा 2 8 हो गई 8 क्यूशन में से 4 करना है अपनी मन मर्जिसे नहीं करने हैं पड़ते कि उनिट में करना है इस परकार से आपको 20 चोके 80 80 नंबर का ये पैटर्न आपका हो गया है इस परकार से आपका पेपर आएगा मैंने आपको डीटेल से बता दिया है फिर भी अगर किसी परकार की दिक्कत हो मैसे तो अगसमें दि होस के तो बना के रखिए सब्जेक्ट वाइज और फिर आपको कोलेज में जमा कराने पड़ेंगे जैसे आप जमा कराएंगे उसमें आपको 30 नंबर में से नंबर दिये जाएंगे अगर आप जमा नहीं कराते हैं तो आपको अपसेंट किया जाएगा ओनलाइन सिस्टम है क किसी परकार की कोई दिक्कत में आनी चाहिए बाकी अगर आपको अच्छा लगाओ वीडियो तो लाइक और शेयर जरूर करें जैहिन जैबारत